विराट कोहली ने श्रीलंका के गेंदबाजों की धुलाई करती हुए जिस तरहां वंडे मैचों में अपना 45 वा शतक लगाया उसे देख क्रिकेट एक्सपर्ट कहने को मजबूर हो गए कि इंडिया के शतक बनाने की मशीन एक बार फिर पूरी रफ्तार से दोड़ने लगी ह विराट कोहली ने गोवाहाटी वंडे में 113 रंकी पारी खेली जिसमें 12 चौके और एक छक्का शामिल रहा लगातार दो बंडे मैचों में विराट कोहली के दो शतक देख क्रिकेट एक्सपर्ट बोलने को मजबूर हैं कि अब विराट दोबारा रंग में आ गए हैं और सचन का 100 चतक का रिकॉर्ट खत्रे में आ गया है क्योंकि इंटरनाशनल क्रिकेट में विराट कोहली अब 73 चतक लगा चुके हैं शोयब अख्तर ने विराट कोहली को सलहा देते हुए कहा विराट कोहली को अब बंडे मैचों पर ही फोकस करना चाहिए क्योंकि अगर विराट फिट रहे तो जिस तरह की उनकी क्लास है वो आराम से 100 चतक पार कर लेंगे वहीं सुनील गावसकर ने विराट कोहली के शतक पर कहा विराट कोहली की ऐसी फॉर्म बंडे वर्ल कप के लिहाज से भारत फिले बहुत ज़रूरी थी बुरे दौर के बाद विराट कोहली में रनों की भूक ज्यादा दिखाई दे रही है इर्फान पठान ने भी विराट कोहली के शतक की तारीफ करते हुए उन्हें सलाम किया आपको आज विराट कोहली के बल्ले बाजी कैसी लगी कमेंट बॉक्स पर अपनी राय जरूर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें